Hey guys, welcome to my channel text book. So chapter four को हम आगे कंटिन्यू करते हैं। लास्ट जो टॉपिक हमने डिस्कस किया है वो है Childhood. तो Childhood के हमने फिजिकल, मोटर और कॉग्निटिव डेवलपमेंट डिस्कस कर ली हैं। सो, आज इस वीडियो में हम Childhood की सोशल, इमोशनल और Moral development डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं। तो सोशल इमोशनल में सबसे पहले यहाँ पे बात होगी एरिक्सन की। एरिक्सन ने कुछ साइकोसोशल स्टेजेस दी थी, जिसमें से एक स्टेज है इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट। तो उसमें उन्होंने हमें आठ स्टेजेस बताई थी कि हर बच्चा जो है वो अपनी लाइफ में आठ स्टेजेस से गुजरता है, और वो जो आठ स्टेजेस हैं उसमें से एक जो स्टेज होती है वो है इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट। तो ये जो आठ स्टेजेस हैं एरिक्सन की, ये आपकी बुक में नहीं है, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है कि ये वाली जो एज होती है ना बच्चों की, इसमें ये लोग कोशिश करते हैं हर काम खुद से करने की। जैसे पहले तो वो डिपेंड होते हैं पेरेंट्स पे, लेकिन जब इस स्टेज पे आ जाते हैं, Childhood के टू टू सेवन ईयर्स के बीच में आ जाते हैं, तो उन लोगों की कोशिश होती है अपने कपड़े वगैरह खुद पहनना शुरू करें, कोशिश करते हैं सीखने की, खाना खाना सीखने की कोशिश करते हैं, टॉयलेट में जाना खुद से सीखने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए उन्होंने नाम दिया है इस स्टेज को इनिशिएटिव। इनिशिएटिव मतलब खुद से स्टार्ट करना। और जो बच्चे इस आ, मतलब इस चीज़ में सक्सेसफुल हो जाते हैं, मतलब उनके पेरेंट्स उनकी हेल्प करते हैं इन सब चीज़ों में, उनको मना नहीं करते, उनको एनकरेज करते हैं, और अगर उनसे गलती भी हो जाए तो उनको पॉजिटिवली समझाते हैं, क्रिटिसाइज़ नहीं करते, तो वो बच्चे ना इस स्टेज में बहुत अच्छे से कॉन्फिडेंटली सीख के आगे निकल जाते हैं। और गिल्ट कहाँ आ जाता है? जब वहाँ उनसे गलती हो और उनको डांट पड़ जाए, या फिर अगली बार उनको वो चीज़ करने के लिए मना कर दें कि तुमसे नहीं होगा, तुम मत करो, तो जहाँ उनको नेगेटिव रिस्पॉन्स मिल जाता है पेरेंट्स का, तो वहाँ पे फिर वो गिल्ट रह जाता है। और गिल्ट की वजह से जब वो आगे बड़े होते हैं तो कोई भी नया काम शुरू करने से पहले उनको डर लगता है कि पता नहीं लोग कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे, हम लोग अगर फेल हो गए तो कैसे होगा, लोग हमें कुछ बोल देंगे। तो ये एरिक्सन की वो वाली स्टेज है जहाँ पे इनिशिएटिव और गिल्ट के बीच में बच्चे का माइंड चल रहा होता है, ठीक है। फिर आगे है involve in games, asking questions, encouraged for pursuing hobbies. So अब यहाँ पे ये लोग इन्वॉल्व होते हैं गेम्स में, क्योंकि बाहर जाना शुरू कर देते हैं, स्कूल में खेलते हैं, फ्रेंड्स बनाते हैं, फिर गेम्स में नए नए गेम्स सीखते हैं, फिर गेम्स में हार जीत होती रहती है। तो यहीं पे वो लोग सीखते हैं कि अगर हम हार भी जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि failure is a part of life. तो गेम खेल के ये सब चीज़ें सीखते हैं, वो डिसिप्लिन सीखते हैं, चीटिंग नहीं करनी होती है, अपनी टर्न की वेट करनी होती है, कॉपरेट करना होता है खेलते टाइम टीम के साथ, ठीक है। आस्किंग क्वेश्चंस, बहुत क्वेश्चंस पूछते हैं, उनके माइंड में बहुत क्वेश्चंस होते हैं। हमने लास्ट वीडियो में इसको वाई स्टेज बोला था, तो बहुत क्वेश्चंस होते हैं उनके माइंड में। उनका इमोशनल स्टेट ऐसा होता है कि अगर आपने आंसर दे दिया तो वो सेटिस्फाइड हो जाते हैं, और अगर आपने डांट दिया, मतलब चुप करा दिया, तो उनके माइंड में बहुत ज़्यादा गिल्ट हो जाता है। उनको ये लगता है कि पता नहीं मैंने कैसा क्वेश्चन पूछ लिया जो ये बता नहीं रहे, क्या मैंने कोई गलत काम कर दिया।
तो फिर क्या होता है, इसका आपको कहाँ इफ़ेक्ट नज़र आता है? जैसे क्लास में आपने देखा होगा कुछ बच्चे पूछने से बहुत डरते हैं, कुछ समझ नहीं भी आया होता तो टीचर से पूछने में घबराते हैं, तो यही प्रॉब्लम आ जाती है, इमोशनल प्रॉब्लम आ जाती है जब उनको इसी स्टेज पे डिस्करेज कर दिया होता है क्वेश्चन पूछने से। ठीक है, एनकरेज करना चाहिए इनको अपनी हॉबी परस्यू करने के लिए। इस टाइम पे बच्चों को बहुत एनकरेज करना चाहिए कि वो जो भी हॉबी हो, जो भी खेलना चाहते हैं, डांस करना चाहते हैं, म्यूज़िक प्ले करना चाहते हैं, कोई भी गेम खेलना चाहते हैं, हॉबी पेंटिंग है जैसे पेंटिंग करना चाहते हैं, चाहे अपने हाथ गंदे कर रहे हैं, कपड़े गंदे कर रहे हैं, लेकिन उस टाइम रोकना नहीं चाहिए। रोकने से क्या होता है, बच्चे के माइंड में आता है कि हम शायद बहुत गलत काम कर रहे हैं और आगे वो बड़े होके कोई भी नई चीज़ ट्राई करने में बहुत ज़्यादा घबराते हैं। ओके, फिर है self understanding is limited to physical self. So self understanding बहुत लिमिटेड होती है इस एज में। अपने आप को सिर्फ फिजिकल सेल्फ की तरह देखते हैं। फिजिकल सेल्फ मतलब सपोज़ आपसे कोई पूछे इस स्टेज पे, आप बड़े हो, आपसे पूछ रहे हैं, आप बताओ अपने बारे में, तो आप अपने बारे में फिजिकल तो बताते ही हो। फिजिकल मतलब अपनी एज बताते हो, अपनी हाइट बताते हो, इसके अलावा अपनी स्किल्स भी बता देते हो कि आ, मैं गाता बहुत अच्छा हूँ, मैं पढ़ने में बहुत अच्छा हूँ, लेकिन इनकी ना फिज़िकल सेल्फ तक ही लिमिटेड रहती है। ये सिर्फ इतना ही बोलेंगे आई एम टॉल, मतलब जो चीज़ नज़र आ रही है फिज़िकली, आई एम टॉल बोल देंगे, I have a bag, I have a pen, मतलब फिज़िकल चीज़ें ही बता पाते हैं। इतनी ज़्यादा इनकी डेवलप नहीं हुई होती कि ये अपना जो है इंटरनल चीज़ें भी बता पाएँ। और ये सब कौन सी एज में होता है? Two to seven years, early childhood में। Okay, later internal characteristics begin to emerge. फिर क्या होता है लेटर ऑन, जब ये सेवन टू इलेवन ईयर्स का Childhood आता है, तब ये लोग अपनी इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स भी बताना शुरू करते हैं। जैसे अपने बारे में बताना शुरू करते हैं धीरे धीरे कि मैं म्यूज़िक में बहुत अच्छा हूँ या फिर मैं इस गेम में बहुत अच्छा हूँ, अपने स्किल्स, मैं बड़ा होके ये बनना चाहता हूँ। तो अब क्या है, यहाँ पे वो वो चीज़ें भी बता पा रहे हैं जो एक्चुअल में फिजिकली नहीं दिख रही, लेकिन उनके माइंड में है। तो ये फ़र्क आ जाता है टू टू सेवन ईयर्स में और सेवन टू इलेवन ईयर्स में। फिर है development of social self. Social self की भी डेवलपमेंट होने लगती है। अपने आप को सोसाइटी से रिलेट करके बताते हैं, सोशल ग्रुप से रिलेट करके बताते हैं। सोशल ग्रुप से कैसे? जैसे कि वो बोलते हैं कि मैं म्यूज़िक ग्रुप में हूँ, ठीक है, अपने स्कूल में मैं म्यूज़िक क्लब में हूँ या फिर मैं फुटबॉल क्लब में हूँ। एक तरीके से अपने उसको सोशल ग्रुप को लेके भी अपने आप को बताना शुरू करते हैं, अपने सेल्फ को, अपने सेल्फ को पहचानना शुरू करते हैं। ओके, देन है स्टार्ट कंपेयरिंग विद अदर्स, दूसरों से कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। जैसे पहले बोलते हैं I am tall, लेकिन लेटर स्टेज में बोलते हैं I am taller than my friend. तो यहाँ पे क्या है, कंपैरिजन भी कर पा रहे हैं कि मैं लंबा हूँ लेकिन मैं किससे लंबा हूँ, मेरे फ्रेंड से लंबा हूँ, तो कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। तो पहले वाला अर्ली स्टेज का होता है टू टू सेवन ईयर्स और लेटर वाला सेवन टू इलेवन ईयर्स का होता है। ये हो गया सोशल और इमोशनल development. उसके बाद आता है Moral development. यहाँ पे भी एक साइंटिस्ट का नाम है कोहलबर्ग। कोहलबर्ग भी जो एक साइकोलॉजिस्ट है, इन्होंने ये बोला था कि बच्चे हैं वो अपनी अलग-अलग स्टेजेस, जैसे आपने पढ़ा early childhood, middle childhood, adolescence, तो जो भी स्टेजेस होती हैं हर स्टेज में उनकी Moral development अलग होती है। मोरल का मतलब आप समझते हो ना, जिसको हम कहेंगे कि हमें जो लगता है कि क्या चीज़ सही है और क्या गलत है, तो वो ये कह रहे हैं कोहलबर्ग कि बच्चे को अगर आप छोटे दो से सा-, दो से पाँच साल के बच्चे से पूछोगे तो वो सही गलत किसी और तरीके से बताएगा। अगर आप पाँच से दस साल के बच्चे से पूछोगे तो वो सही गलत किसी और वे में बताएगा। वही अगर आप टीनेजर बच्चे से पूछोगे, बारह से तेरह साल के बच्चे से पूछोगे तो वो सही गलत किसी और वे में बताएगा। मतलब उनकी Moral development धीरे-धीरे चेंज होती रहती है। पहले कुछ और उनके लिए सही गलत होता है, बाद में कुछ और होता है। तो उनके डिफरेंट स्टेजेस हैं, Moral development पास करती है अलग-अलग। अब जैसे इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें इन्होंने एक बच्चे को सिचुएशन दी थी। सिचुएशन में इन्होंने ये पूछा था कि बताओ अगर आप इस सिचुएशन में हो तो आप क्या करोगे, आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है। ऐसे बच्चों के ऊपर अलग-अलग स्टेजेस के बच्चे थे, जैसे कोई अर्ली Childhood का था, कोई मिडिल Childhood का था, कोई एडोलेसेंस का था। उनको कोई एक पर्टिकुलर सिचुएशन दी और उनसे पूछा कि सपोज़ आप उस सिचुएशन में होते तो आपको क्या लगता, मोरली क्या सही है, क्या करना चाहिए। तो जब उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया और उनको अलग-अलग रिस्पॉन्स मिले सबसे, तो इन्होंने ये कंक्लूड किया था Moral development में कि जब नौ साल से पहले अगर देखा जाए तो जो नौ साल के पहले के बच्चे हैं उनके लिए क्या सही होता है, वो ये मानते हैं कि जिस चीज़ के लिए आपको रिवॉर्ड मिल रहा है, रिवॉर्ड मतलब कोई गिफ्ट मिल रहा है, कोई प्राइज़ मिल रहा है, किसी की एप्रिसिएशन मिल रही है, तारीफ़ मिल रही है, तो जिस चीज़ के लिए कोई बाहर की अथॉरिटी, अथॉरिटी मतलब जैसे पेरेंट्स हो गए, टीचर्स हो गए, तो एक्सटर्नल अथॉरिटी जिस चीज़ के लिए रिवॉर्ड दे रहा है वो मोरली सही है, और वो जिस चीज़ के लिए पनिशमेंट दे रहा है वो मोरली गलत है। तो बिफोर नाइन ईयर्स उनका जो फोकस था Moral development का वो किसके बेस पे था, रिवॉर्ड और पनिशमेंट के बेस पे था।
तो आपने बच्चों को देखा होगा जब हम उनसे कोई चीज़ बार बार करवाना चाहते हैं, कोई बिहेवियर उनका हम चाहते हैं वो रिपीट करें, तो हम उनको रिवॉर्ड देते हैं। जैसे वो पढ़ रहे हैं अच्छे से बैठ के, तो हम उनको कहते हैं कि वेरी गुड, आप ऐसे ही पढ़ोगे तो अगली बार आपको गेम ला कर देंगे। तो यही चीज़ फिर वो मान लेते हैं कि रिवॉर्ड मिल रहा है तो उनका बिहेवियर सही है, पनिशमेंट मिल रही है तो बिहेवियर गलत है। लेकिन after nine years moral reasoning is through set of rules set by parents और लॉ। नौ साल के बाद मोरल रीजनिंग चेंज हो जाती है। नौ साल के बाद उनके लिए क्या चीज़ मोरल होती है? जो रूल्स उनके पेरेंट्स या फिर कंट्री का जो लॉ है, लॉ के अकॉर्डिंग, लीगली जो लॉ है उसके अकॉर्डिंग जो रूल्स सेट हैं वो सही हैं, उसमें रिवॉर्ड और पनिशमेंट से कोई मतलब नहीं है। जैसे सपोज़ अगर पेरेंट्स ने बोल दिया कि रात को दस बजे के बाद जागना गलत है, ठीक है, तो उसमें चाहे रिवॉर्ड नहीं मिल रहा, पनिशमेंट नहीं मिल रही, तो वो रूल उस बच्चे के लिए मोरल फैक्ट हो जाएगा कि रात को दस बजे के बाद जागना गलत होता है। ऐसे ही अगर लॉ में लिखा है कि चोरी करना गलत है, चाहे उसके लिए उसको रिवॉर्ड भी मिल रहा हो, लेकिन आफ्टर नाइन ईयर्स बच्चे को पता होगा कि ये चीज़ गलत होती है, क्योंकि लॉ के अकॉर्डिंग ये गलत है, बेशक कोई मुझे उसके लिए बहुत पैसे दे रहा है तो भी। अब वो बच्चे उस पर जाते हैं, गलत काम करते हैं, तो वो एक अलग कॉन्सेप्ट है, वो ये जानते हुए भी करते हैं कि ये गलत है, लेकिन वो चीज़ उनको जानना ही कौन सी स्टेज पे आता है, जब वो इस स्टेज पे होते हैं कि ये चीज़ गलत है। लेकिन बिफोर नाइन ईयर्स वाले बच्चे की बात करोगे तो वो यही कहेगा जहाँ हमें कुछ मिल रहा है वो सही है और जहाँ हमें नहीं मिल रहा वो गलत है। आफ्टर नाइन ईयर्स मतलब आफ्टर नाइन ईयर्स ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि जो लॉ के रूल्स हैं और जो हमारे पेरेंट्स के बताए हुए रूल्स हैं वो सही हैं, उसको मानना ना मानना वो अलग चीज़ हो जाती है, ठीक है। फिर है accept rules as their own. वो पेरेंट्स के सिखाए हुए रूल्स को अपना मान के अपनी लाइफ का एक रूल बना लेते हैं, कोशिश करते हैं कि वो जो चीज़ सीखते हैं अपने पेरेंट्स से वही अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करें। एडोलेसेंट एज ऐसी आती है जहाँ वो बहुत ज़्यादा रिबेल करते हैं। रिबेल मतलब वो बहुत ज़्यादा अपने पेरेंट्स के रूल को इग्नोर करते हैं कि हम ये सब नहीं करेंगे जो आप बोलोगे। मतलब एडोलेसेंट एज बीच में ऐसी आ जाती है जिसमें उनके टोटली अलग रूल्स और रेगुलेशंस हो जाते हैं, वो उन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देते। बट जनरली अगर आप देखोगे लाइफ में बच्चे जो हैं धीरे धीरे वो, वो वही अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं जो वो अपने पेरेंट्स के थ्रू सीखते हैं। ऑल राइट, तो उनके लिए इस टाइम पे किस चीज़ का अप्रूवल इंपॉर्टेंट हो जाता है? दूसरों का approval, seek for others approval. Okay, कि जो वो कर रहे हैं, अगर दूसरे लोग बोलें कि हाँ तुम ठीक कर रहे हो, दूसरों में पेरेंट्स आ गए, टीचर्स आ गए, या लॉ आ गया, बाहर के लोग आ गए, नेबरहुड आ गया, तो कोई भी दूसरे लोग हो गए जो उस बिहेवियर को अप्रूव कर रहे हैं कि हाँ ये सही है, ये अच्छा है, वो उनके लिए मोरली अच्छा हो जाता है। यहाँ उनका फोकस इस चीज़ पे नहीं होता कि उनको पनिशमेंट से बचना है, पनिशमेंट को अवॉइड करने से उनको कोई मतलब नहीं होता। अगर कोई चीज़ उनके लिए सही है और उनको पनिशमेंट मिलती है तो भी वो उस चीज़ को सही ही बोलेंगे। तो यहाँ पे मेन फोकस ये नहीं होता कि पनिशमेंट से बचना है, फोकस होता है कि दूसरों की अप्रूवल मिलनी चाहिए, बेशक उसको पनिशमेंट मिल जाए उस चीज़ की, ठीक है। तो ये मोरल रीजनिंग बहुत डिफरेंट हो जाती है एज़ कंपेयर टू जो नाइन ईयर से पहले होती है कि पनिशमेंट मिल रहा है तो गलत है और रिवॉर्ड मिल रहा है तो सही है। तो ये आपकी Childhood की स्टेज यहाँ ख़त्म होती है। हमने सारे इसके डेवलपमेंट डिस्कस कर लिए हैं और ये जो notes हैं इनका पीडीएफ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी then please do like my video, share it and subscribe my channel. Thank you.